हलो फ्रेंड्स आप सभी का अपने यूटूब चैनल पर हार दिक स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर परदेश स्टेट मेडिकल फैकल्टी कब आने वाले हैं ओल लाइन डिप्लोमा फार्म वीडियो डिप्लोमा फार्म का इंतजार कर रहे हैं सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वे लागन के साथ साथ आलके बटन पर क्लिक कर लें जिससे की सारी इंफार्मिशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंसती रहे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा आपको ले चलते हैं उत्तर प्रदे इस्टेट मेडिकल फैकल्टी की वेबसाइट पर इस वीडियो से पहले उत्तर पतेद से लेटेट एक वीडियोStar और और मन आचुके हैं इस्वर हम्ने आपको बताया था कि जो कोटे की सीटे होती है प्रबंद की कोटे की मैनेजमेंट कोटे की जो सीटे होती उन्के लिए अप्लीकेशन फार में स्टार्ट हो गए थे जिन स्टुडेंट को मैनेजमेंट कोटा के अंतरगत इस सत्र में एडिविशन लेना है यानि 2021 वाइस में जो आडिविशन लेना है तो वो तुरंत मैनेजमेंट कोटा के अंतरगत एडिविशन ले सकते हैं उसके बाद बहुत सा नॉम्मर लाश्ट तक आसानी से निकल आते थे वो दिसंबर भीत किया और जन्वरी भी स्टार्ट हो गई तो आखिर में अब कब आने वाले हैं क्या इस बार नहीं आएंगे क्या जानकारी है तो फ्रेंट इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है कि आखिर मे अभी तक क्यों नहीं आएंगे कितना लेट होंगे क्या आएंगे या नहीं आएंगे और कब तक आसानी से आपको अगर आएंगे तो कब तक आसानी से जो भी first year का batch है और या second year का batch है first year बाले batch की भी अभी exam नहीं हुए है अगर second year के batch की बात करें जो इसमें second year में पढ़ रहे हैं तो उनका second year का एक्जाम अभी तक conduct नहीं कराया गया है इस पर सीटे हैं वो जो भी सीटे रहती हैं college में जो भी यहां पर संस्थान होते हैं जिनमें यह कोर्स करवाया जाता है तो उनमें सीटों की संख्या निश्यत है जब सेकंड इयर वाले पास आउट हो जाएंगे या उनका एक्जाम का नोटिस आ जाता है तब भी उत्तर प्रदेश स्टेट मेडिकल फैकल्टी के निव फार् कराते हैं इनके पास इतनी संख्या में या इतने इंफ्राटक्चर मोजूद नहीं होते हैं कि वो लगातार 3-4 बैचों की उनकी सामार्थ हो सके तो अभी तक जो भी इनफॉर्मेशन प्राप्त हो रहा है तो जो सेकंड इयर वाले स्टुडेंट है जिनका अभी तक सेकंड पर 19 में जो स्टुडेंट ने अडविशन लिया था और कोरोना की वज़े से उनका सेशन जो लेट हो रहा है इसकी वज़े से उनका सेकंड इयर का एकजाम अभी तक कंड़क्ट नहीं कराया गया है जबकि जो पिछली साल स्टुडेंट एडविशन लिया है उनकी फीस दो इनके बारे में भी अपडेटे प्राप्त हो रहा है कि जैसे ही सेकंड इयर वाले इस्टुडेंट जिनका सेकंड इयर का में एकजाम होना अभी बागी है इसके बाद वो पास आउट हो जाएंगे उनके एक्जाम के बारे में जैसे ही नोटिफिकेशन उतरपदर पर आते हैं कि जब तक फर्स्ट राउंड कांसिलिंग इस्टुडेंट की हो और इस्टुडेंट को वो कॉलेज मिल जाए उससे पहले ही सेकंड इयर वाले स्टुडेंट उस कॉलेज से पास आउट हो जाएं तो फ्रेंट्स ये में कारण है और बहुत सारे स्टुडेंट इस बात को समझते हैं कि ये बात बिल्कुल ठीक है और इसी कारण उत्तर प्रदेश इस्टेट मेडिकल फैकल्टी के फार्म आभी तक नहीं आए हैं इस बार तो फ्रेंट्स बिल्कुल कनफर्म है जो भी अफवाहें उड़ाई जाए हैं कि इस बार नहीं आएंगे ऐसा कुछ बिसियों की बज़े से कुछ सब्जेक्टों की बज़े से ये कुछ बिलंब इसमें हो जाता लेकिन कनफर्म है इस बार भी उत्तर प्रदेश इस्टेट मेडिकल फैकल्टी के जितने में डिप्लोमा कोर्सिस के फार्म आते हैं वो बिल्कुल आने वाले हैं और इस ज इस फार्म को डालना चाहते हैं विल्कुल अपनी डाकुमेंट प्रिपेर करवा लीजीगा क्योंकि डाकुमेंट प्रिपेर करने में भी आपको लगवे 10-15 दिन का समय आसानी से लाइक जाएगा तो अपनी डाकुमेंट प्रिपेर रखीगा और लेटेस्ट इन्फॉर्मे आज आएगा इस स्क्रेन पर आपको चैनल को लोगों दिख रहा होगा उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करीजिगा जिसे की लेटेस्ट अपडेट उत्तर प्रदेज इस्टेटमेंट गल फैकटी डिप्लोमा कोर्सेस निव अडिविशन रिलेट आपके पास सबसे पहले और फिरे में पहुंशते रहें थैंक्स पर बातिंग और सब्सक्राइब मैं चैनल